सबसे पहले देख लेते हैं आज कैसा रहा शेयर बाजार का हाल तो रही आज वीकली एक्सपाइरी और इसके दिन आज हमने देखा बाजार में भारी उतार चड़ा एक बक निफ्टी 270 अंकों की तेजी के साथ 16,950 के करीब भी पहुँच गया था मगर दोपहर बाद बना बाजार पर दबाव और फिर फिसल गए बाजार निफ्टी इंट्रडे में 265 अंक फिसला, सेंसेक्स साड़े 800 पॉइंट से जादा आज टूटा और आखिर में निफ्टी सिर्फ 5 अंक की बढ़त के साथ 16,700 के नीचे बंद हुआ तो सेंसेक्स में 33 अंकों की मामूली बढ़त नजर आई आज की कारोबार पर और जादा विस्तार से बात करते हैं, हमारे साथ हमारे से होगी अर्मान नहरे अर्मान वीकली एक्सपाइरी की दिन हमने देखा बाजार सपार्ट बंद हुए, शुरुआत अच्छी रही लेकिन क्लोजिंग रही एकदम फ्लाट कहां सबसे जादा आक्शन देखने को मिला? हमारे माजार ने आज शुरुआत तो काफी अच्छी करी, जो कुछ भी नेगेटिव था, वो सब कुछ प्राइस दिन हो चुका था, सारी अंसर्टनिटीज को पता चल चुकी थी, पर जो हमने तेजी ली थी, हम उसे सस्टेन नहीं कर पाए, और अंत में हम फ्लैटिश और नेगेटिव के आसपास ही बंद होते में दिखें, अब कौन से इसे शेर्स थे जिनमें खासी मंदी देखी गई, निफ्टी के कौन से इसे शेर्स से, जिसमें इंडेस्टेंट बैंक, ब्रिटेनिया इंड़स्ट्रीज, टाटा कंजीमर, सन फार्मा इसे स्टॉक रहे जिन अब अगर टॉप निफ्टी गेनर्स की बात करी जाए तो टॉप निफ्टी गेनर्स में टेक महिंद्रा, हीरो मोटो, इन्फोसिज, HCL टेक, IT सेक्टर ने अच्छा खासा सपोर्ट करा और इसी के कारण जो आपको नेजर निफ्टी गेनर्स दिख रहे हैं उसमें आपको HCL इन्फोसिज, टेक महिंद्रा दिख रहे हैं और हीरो मोटो कॉप ने भी अच्छा खासा गेन दिखाया, अब दूसरे गेनर्स की बात करी जाए जो निफ्टी गेनर्स के अलावा हैं उसमें हीकाल, KPR मिल्स, वेरोक इंजिनियरिंग और सीमेंस थे, अवरोल देखा जाए तो जो हमने शुरूवाद जो अच्छी करी थी हम उसे सस्टेन नहीं रख पाए और उसको अच्छी कन्वर्जन रेट पे अच्छे सपोर्ट के साथ हम क्लोज नहीं कर पाए